बीस बाय तीस फीट के प्लॉट साइज में तुम क्या बना लोगे? जी हाँ, हम बीस बाय तीस फीट के प्लॉट में तीन bedroom, lounge area, modular kitchen और दो हम कॉमन टॉयलेट बना लेंगे विद पार्किंग एरिया। तो इसी तरह की एक शानदार वीडियो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं और इस प्लॉट का साइज बीस बाय तीस फीट है, जैसे कि आपको पता चल गया होगा। और दोस्तों अगर आप चाहें तो आप इसको ईस्ट फेसिंग भी बना सकते हैं। और दोस्तों जो इस वीडियो के डाउनलोड लिंक्स हैं और जो इसकी बाकी की डिटेल हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप एक बार वहां से आप उनको चेक कर लीजिएगा। तो आइए बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं house डॉक्टर चैनल को और मैं हूं आपका अपना आर्किटेक्ट मनदीप चौधरी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और क्या तो दोस्तों इसके बाद अगर हम house के एलिवेशन की बात करें तो आपको यहाँ पर एलिवेशन स्पेनिश प्लस आपको यहाँ पर मॉडर्न एलिवेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद हम house में एंट्रेंस करते हैं। एंट्रेंस के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर house का एक पार्किंग एरिया देखने को मिल जाता है। इसका साइज आपका यहाँ पर छः फीट नौ इंच बाई नौ फीट और नौ इंच का मिल जाएगा। अप्रॉक्स आपको सात बाई दस फीट का यहाँ पर पार्किंग स्पेस मिल जाता है। तो इसके बाद एंट्रेंस लेते हैं। आपको स्पेस का नीचे का एरिया आप इसको अपने हिसाब से यूटिलाइज कर सकते हैं। आप यहाँ पर अपना प्रेस टेबल लगा सकते हैं या आप यहाँ पर अपना डाइनिंग भी आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तो दोस्तों जो यहाँ पर house का जो लिविंग एरिया है इसका साइज़ आपको अठारह फीट छः इंच बाय नौ फीट नौ इंच का मिलेगा। यहाँ पर आपकी सिटिंग आराम से हो जाएगी, उसमें आपको यहाँ पर कोई भी इशू नहीं आने वाला है। सामने आप देख सकते हैं, सामने यहाँ पर आपको एक अच्छा टीवी पैनल भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद दोस्तों house के हम मॉड्यूलर किचन की बात करते हैं। सामने आपको यहाँ पर एक ब्रेकफास्ट काउंटर देखने को मिल जाएगा और इसी के साथ आप इस किचन का ओवरऑल व्यू आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हम आगे चलते हैं। आगे चलते ही आप सामने देख सकते हैं हम आपको यहाँ पर house का जो कॉमन टॉयलेट है वो हम आपको यहाँ पर दिखा देते हैं। और इस टॉयलेट का साइज आपका पाँच फीट छः इंच बाय छः फीट और छः इंच का रहेगा, जो कि आपको यहाँ पर एक अच्छा साइज देखने को मिल जाता है। और इसकी वेंटिलेशन आपकी ओ टी एस के थ्रू होगी। और दोस्तों इसके बाद हम house के फर्स्ट बेडरूम की तरफ चलते हैं। आप इसका ओवरऑल व्यू देख लीजिए। अच्छी आपको यहाँ पर वार्डरोब देखने को मिल जाएगी, सामने टी वी पैनल और अच्छा इंटीरियर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और इसका साइज बारह फीट तीन इंच बाय नौ फीट का रहेगा। और इसकी जो वेंटिलेशन है वो हमारी ओ टी एस में होगी और जो हमारा कॉमन टॉयलेट है उसकी भी वेंटिलेशन यहाँ पर हमारी ओ टी एस के थ्रू होगी। ओ टी एस आप देख सकते हैं, ओ टी एस को आप ऊपर से भी आप इसको कवर कर सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आइए हम स्टेयर से होते हुए हमारे house के फर्स्ट फ्लोर एरिया की तरफ चलते हैं।
तो दोस्तों आप फर्स्ट फ्लोर एरिया पर एंटर होते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर फैमिली लाउंज एरिया देखने को मिल जाता है। इसका साइज आपका बारह फीट नौ इंच बाय नौ फीट और नौ इंच का रहेगा। आपको यहाँ पर अच्छी सीटिंग, सामने आपको यहाँ पर एक टीवी पैनल देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद दोस्तों हम आपको फर्स्ट फ्लोर का कॉमन टॉयलेट दिखा देते हैं। इसका साइज़ आपका पाँच फीट छः इंच बाय और छः फीट और छः इंच का रहेगा, जो कि आपका सेम ग्राउंड फ्लोर की तरह ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो इसके बाद हम house के सेकंड बेडरूम की तरफ चलते हैं। तो आप देख सकते हैं ये दोस्तों हमारा सेकंड बेडरूम है। अच्छा आपको यहाँ पर वार्डरोब, सामने टीवी पैनल और इंटीरियर आपको अच्छा मिल ही रहा है। और इसका साइज आपका बारह फीट तीन इंच बाय नौ फीट का रहेगा, जो कि आपको यहाँ पर अच्छा साइज मिल जाता है आपके प्लॉट के अकॉर्डिंग। और इसके बाद दोस्तों आपको house के फ्रंट में भी आपको यहाँ पर एक बेडरूम देखने को मिल जाता है, हमारे house का थर्ड बेडरूम, और इसका साइज ग्यारह फीट बाय नौ फीट का रहेगा। आप देख सकते हैं अच्छा आपको यहाँ पर बेडरूम मिल जाएगा। आपको इसके साथ अटैच ड्रेसिंग भी देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों जो ये ड्रेसिंग है आप इसको यहाँ पर एज ए टॉयलेट भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप यहाँ पर वास्तु को फॉलो नहीं करते हैं तो। हाँ जी, अगर आप यहाँ पर वास्तु को फॉलो नहीं करते हैं तो। तो इसी के साथ दोस्तों आपको house के फ्रंट वाले बेडरूम के साथ अटैच बालकनी देखने को मिल जाएगी। आप इस बालकनी का ओवरऑल व्यू देख सकते हैं। आपको यहाँ पर स्पेशियस बालकनी देखने को मिल जाती है। तो आइए चलिए दोस्तों, इसके बाद हम स्टेयर से होते हुए हमारे house के टेरेस एरिया की तरफ चलते हैं, यानी हमारे house का सेकंड फ्लोर एरिया। तो आप ऊपर एंटर करते ही देख सकते हैं आपको हमने यहाँ पर एक टेरेस गार्डन दिया है। आप देख सकते हैं, आप इस जगह को अपने हिसाब से यूटिलाइज कर सकते हैं। हम तो यही कोशिश करते हैं कि हम आपको ऊपर अच्छे से अच्छा आपको यहाँ पर एक ग्रीन एरिया दें, आप यहाँ पर आराम से बैठ सकें, सुकून से आप यहाँ पर बैठ सकें। तो दोस्तों बाकी आप इस वीडियो को ओवरऑल देख लीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस प्लान के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। नमस्कार।